हेलो हेलो फ्रेंड, नमस्ते, कैसे हो आप सभी? और अभी मॉर्निंग का टाइम, मॉर्निंग का क्या लगभग बज गए साढ़े ग्यारह। तो मैं नहा के आई थी और काम वाम मेरा हुआ था, उसके बाद नहा के आई। आज है अष्टमी और ये बृहस्पतिवार का है, तो बृहस्पतिवार को वैसे सिर नहीं धुलाई करते हैं, पर मैंने मंडे को सिर धुलाई किया तो कई दिन का हो गया सिर। और फिर टॉयलेट वगैरह जैसे जाते हैं तो जिस दिन व्रत रखते हैं सिर धोना ज़रूरी है। मैं तो धोती हूँ, तो अष्टमी थी तो मैंने सिर धुलाई कर लिया है आज। और इधर डाल देती हूँ कपड़े, धुलाई करके ले आई थी। तो बस धूप नहीं निकल रही है, बादल सा छाया रहता है, धूप इतनी अच्छे से नहीं है। तो कुछ कल के भी कपड़े पड़े हैं बाहर, उनसे देखूँगी जो सूख गए होंगे उनको निकाल लूँगी, जो गीले होंगे उनको डाल दूँगी। तो काफ़ी सारे कपड़े थे धुलाई के लिए, जिस दिन मतलब शाम को धो दो तो उस दिन कम निकलते हैं, अगर शाम को ना धो तो कपड़ा बहुत सारे हो जाते हैं। तो अभी कपड़े डाल देती हूँ मैं बाहर। और ये देखिए बाहर मतलब तार बंधे हुए हैं जो वो लग करके, तो कभी-कभी पैर ऊपर को हो जाते हैं। जब ऐसे नहा के निकलती हूँ ना और तुरंत गीले पैरों से कपड़े डालो तो लगता है पैर फिसलने का डर लगता रहता है मुझे, और हो भी गया है कई बार मेरे साथ में ऐसा। तो चलिए पहले कपड़े वगैरह डाल देती हूँ और दिखाती हूँ आज क्या करूँगी क्या नहीं करूँगी। तो आप लोग बहुत कम सपोर्ट कर रहे हैं देख मुझे वीडियो, तो इसलिए डालने का मन नहीं करता वीडियो। कई बार सोचती हूँ डालूँ कि ना डालूँ, बिल्कुल भी मन नहीं करता। फिर वीडियो बनी रखी थी तो मैंने सोचा कि चलिए डाल देती हूँ। और पूरा मतलब डाउन में जाता है उसका एवरेज, पूरा एक भी, बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा है। तो पर वीडियो बना के रख लेती हूँ, मुझे वीडियो बनाना अच्छा लगता है तो डालनी तो है ही है। और ये देखिए कपड़े तो मैंने सुखा दिए हैं और इधर पानी सा हो जाता है ना कि जब नहाती हूँ पोछा लगा के बैठती हूँ नहाने के लिए, फिर नहाओ या कपड़े वगैरह धुलाई करो तो पानी पानी सा हो जाता है। अभी तो कंघी करूँगी बाल हो जाएंगे। तो बस उधर मैंने पहुँच दिया है और इधर आ गई हूँ मैं। अभी बाल गीले हैं पर ये जो मेरा ट्यूब है लगाने का जो दाग से हो गए तो मुंह पर उसका है, तो अभी तो दाग वाग नहीं है। ये फुंसी जो मतलब दाने से निकलते हैं उनको फोड़ देती हूँ, नाखून लग जाते हैं, उसके लिए लगाती हूँ, सॉरी। तो पहले लगा लेती हूँ मैं मांग में सिंदूर। जिस दिन व्रत रहता है तो सिंदूर वगैरह बिंदी वगैरह लगा के तभी मैं पूजा करती हूँ। बोलते हैं सूना नहीं बैठना चाहिए मंदिर में पूजा करो तो। बाल तो कंघी नहीं करूँगी, बाल सूख जाएंगे उसके बाद मैं करूँगी। तो और नहीं तो नहा के मैं मतलब सिंदूर सिंदूर लगा लेती हूँ, नहा के जब पूजा करती हूँ आगे। और लिपस्टिक वगैरह, बिंदी वगैरह तो बहुत कम लगाती हूँ। सच में बिल्कुल भी नहीं शौक। पहले जब इतना मतलब बिंदी वगैरह, मेरे को पहले ही से ही नहीं था कि जब बिंदी लग रही है, लगा ली नहा के एक बार ससुराल में भी रहती थी तो अभी देखिए ये कानों में डाल रही हूँ बाली। टॉप्स डालूँगी, जो ये इयरिंग्स थे ये निकाल के रख दिए हैवी हैं। और मैं रिंग दिखा रही थी, मेरी रिंग डेली में पहनती हूँ गोल्ड की, जो मतलब राशि खन्ना वाली थी, पर वो ख़राब हो गई है तो इसलिए मैंने और अभी बनवाई थी तो अभी कड़े भी डालिए हैं लग के। तो चलिए पहले पूजा कर लेती हूँ। और इधर देखिए ये मैं क्या बना रही हूँ, <laughs> क्या बनाने के लिए बैठ गई थी, दोपहर का टाइम है और ये अंगोछा मतलब गमछा बोलते हैं, वो लिया है मैंने। तो इनके मतलब कुछ प्रॉब्लम आ गई है तो उसके लिए बांधने के लिए डॉक्टर ने बताया है कि मतलब निकर वगैरह के लिए तो दवा वगैरह लगाते हैं तो इसलिए मैं ये बना रही थी। और ये बनाने में मुझे अपने ही याद आ गई कि जब मेरा, मैं प्रेग्नेंट थी और अब भी ऐसा लग रहा है कि जैसे प्रेग्नेंट हूँ क्या, ये बना रही हूँ तो इसीलिए मुझे याद आ गई कि जब मैं, आप लोग सोचोगे कि प्रेग्नेंट औरत होती है तभी बनाती है या किसी के लिए बना के भी देती है, नहीं, पर मेरा ऐसा था कि मैं प्रेग्नेंट थी तो मैंने खुद ने अपने बच्चे के लिए आ, मतलब जैसे मेरा आठवां महीना स्टार्ट हुआ था तो पता बैठा भी नहीं जाता, इतना बुरा हाल था। और ये देखिए इस तरह से बांधने के लिए तो मैंने खुद से बनाई थी। मेरी मम्मी फ़ोन कर देती, मेरी मम्मी जैसे बात करती थी तो ससुराल में मेरे कोई नहीं था ऐसा। मेरी जो बड़ी सिस्टर थी वो भी प्रेग्नेंट थी, पर उससे कुछ भी नहीं आता था बनाना करना। तो इतनी मुझे सिलाई आती थी तो मेरी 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 मम्मी ने बताया था कि बेटा ऐसे करके ये तिकोनी बनानी होती है बच्चे के लिए, वो ठीक रहती हैं, बैठा नहीं जाता फिर भी बनाती। और सच में सास वगैरह थी, मेरी सास को तो बिल्कुल कुछ भी नहीं है, बिल्कुल कि क्या होता है क्या नहीं होता। सोचती हूँ अगर काश अब मैं प्रेग्नेंट होती, इतनी समझदारी आ गई, सब कुछ कर लेती, सब कुछ पहले से बना कर रख लेती। जब आठवां महीना था ना तो मेरे से खिसका जाता, सत्रह साल उम्र में प्रेग्नेंट हो जाओ, सत्रह साल में, और तो इतना कमज़ोर चालीस के जी की होंगी जब मैं प्रेग्नेंट हुई थी, उसके बाद में तो वेट बढ़ गया होगा। तो ना तो सरका जाता ना कुछ भी होता, खाना भी बड़ी मुश्किल से बनता, उस भी हाल में ये काम करने पड़ते थे। और सच में ये और दबाव रहता कि चाकी चलाओगे ये करो। ससुराल में सच में पति हो रहे तो तो ठीक ही ठीक है, नहीं मेरा ये हाल था कि बोलते नहीं कि चाकी चलाओ कि ये काम करो वो करो। फिर मेरी मम्मी ने मेरी छोटी वाली सिस्टर को मेरे पास में भेजा। जब मैं मम्मी को बताती थी कि मम्मी खाना बना के फिर मेरे से खड़ा भी नहीं हुआ जाता, बेटा था तो आगे ही रहता था मतलब बिल्कुल।
और अभी तो ये इनके लिए बना रही थी तो मैंने सोचा इसमें डोरी भी लगा दूँ कि बंधेगी या नहीं बंधेगी तो दवा लगाने से अच्छे से रुकी तो भी रहेगी। और सच में उसी दिन जब मेरा ससुराल में इतना बुरा हाल हुआ था कि, कि क्या बताऊँ खुद से करना ये करना वो करना। और मैंने उस दिन ही मतलब आप बोलोगे कि एक बेटा उसी दिन जब तो वो लगता था उसी दिन कसम खाई थी अब बच्चे पैदा कभी नहीं करूँगी। प्रॉब्लम भी इतनी ज़्यादा हुई थी मुझे इसे पैदा होने में बहुत ज़्यादा। और सच में वो तो एक जब माँ बच्चे का मुँह देख लेती है ना कितनी भी छोटी हो कुछ भी हो तो बहुत सुकून मिलता है बहुत सारा कुछ भूल गई थी जब मेरा बच्चा हुआ था बेटा हुआ था। और आज मेरा बेटा मतलब बड़ा है और ये देखिए मैंने बना के रेडी कर दी हैं, किस तरह से बनाई है। मम्मी से पूछ पूछ के बनाती थी उस टाइम तो कैसे बनेगी मम्मी कैसे, क्योंकि सिलाई आती थी तो ये मोबाइल भी नहीं थे इतने स्मार्ट वाले तो तिकोनिया वगैरह देख के कैसे बनाऊँ, कैसे नहीं बनाऊँ तो मम्मी से पूछती थी फ़ोन करके कैसे बनेंगे तो मेरी मम्मी बताती थी ऐसे करके बेटा बनाना उनको। और मेरी मम्मी हाथ से सिलाई कर लेती थी, मशीन इतना नहीं आती थी, पर बहुत वो करती। अगर मैं मतलब जैसे मेरा चौथा महीना लगा था तभी ससुराल आ गई, उसके बाद मैं नहीं गई। और नहीं तो मेरी मम्मी हाथ से ही बना के भेज देती। मेरी मम्मी बहुत सपोर्टिव थी और सच में मेरी मम्मी ने ही बेटे को पाला था, उसके पास में ही मैं ज़्यादा रही थी। जो भी कुछ करना, मेरे से कुछ भी नहीं आता था कि कैसे बच्चे को रखते हैं, क्या करते हैं। मेरी मम्मी बहुत का सास को मेरे को बिल्कुल नहीं था। और ऐसा बोलो तो लोगों को पता है, जो ससुराल में भी या रिश्तेदारी में वीडियो देखते हैं, वो बोलेंगे कि ये बोल रही है कि वो बोल रही है, जो सच्चाई है ना, जब कुछ काम करते हैं तो अपनी जो साथ में हुआ था वो याद आ जाती है मुझे तो सच में। और ये देखिए मैंने बना के रेडी कर दी ये इस तरफ़ से और नीचे वाले डाल के। तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, पसंद आया हो तो आप लोग सोचोगे क्या मैं प्रेग्नेंट हूँ इसलिए। तो इतनी बड़ी बड़ी बच्चे के लिए नहीं बनती छोटी छोटी बनती हैं। बाय।